शब्द समस्या। अब हम भाग के कुछ शब्द समस्या हल करेंगे। उदाहरण पहला, हर एक बच्चे को चार के हिसाब से यदि 148 पत्थर के टुकड़े बांटे जाएँ, तो कितने बच्चों को पत्थर मिलेंगे? हर बच्चों को चार देने हैं और पत्थर है 148, इसलिए हमें 148 को चार से भाग देना होगा। यहाँ देखें, पहले हम सैकड़ा के स्थान पर एक अंक को चार से विभाजित करने हैं, लेकिन चार के पहाड़े में एक नहीं आता। चार एक से बड़ा है, लिहाजा आपका उत्तर शून्य होगा। हम उत्तर के खाने में पहले स्थान पर शून्य लिखेंगे, फिर एक से शून्य घटाएँगे, घटाने पर हमारे पास एक बचता है। अब इसके आगे हम दहाई का चार अंक लिखेंगे। चार के पहाड़े में चौदह नहीं आता है। चौदह से करीबी छोटी संख्या बारह है। चार गुणा तीन बारह, इसलिए तीन को भाग रखेंगे और चौदह में से बारह निकालेंगे, दो बचते हैं। आठ की इकाई को नीचे लेंगे। अब हमारे पास नया अंक 28 है। अंक चार को सात से गुणा करने पर 28 आता है, इसलिए उत्तर के स्थान में हम सात लिखेंगे और 28 से अंक 28 को घटाएँगे। घटाने पर शून्य आता है। अंतिम उत्तर सैंतीस हुआ, इसलिए हम कहेंगे कि पत्थर के 148 टुकड़ों को सैंतीस बच्चों में बांटा गया। उदाहरण दो, 340 फूलों से आठ फूलों वाले कितने गुलदस्ते तैयार किए जा सकते हैं? इसके बाद कितने फूल बचेंगे? बच्चों, जैसा आप यहाँ देख सकते हैं, तीन को आठ से विभाजित नहीं किया जा सकता क्योंकि आठ अंक तीन से बड़ा है। इसलिए हम उत्तर के स्थान पर सबसे पहले शून्य लिखेंगे और शून्य को तीन से घटाएँगे तो घटाव के बाद तीन बचते हैं। इसके आगे दहाई का अंक चार लिखेंगे। चौंतीस का अंक मिला। आठ के पहाड़े में चौंतीस नहीं आता है, लेकिन आठ को चार से गुणा करने पर बत्तीस आता है, जो चौंतीस का सबसे नजदीकी कम अंक है। उत्तर के स्थान पर चार लिखेंगे और बत्तीस को चौंतीस से घटाएँगे तो दो बचते हैं। इसके आगे इकाई का अंक शून्य लिखेंगे। इस प्रकार बीस हो जाता है। अंक आठ से गुणा करने पर बीस नहीं आता है। अंक आठ को दो से गुणा करने पर सोलह होता है, जो बीस से कम है। हम उत्तर के खाने में दो लिखेंगे और बीस से सोलह को घटाएँगे। हमारे पास शेष चार बचता है, जबकि उत्तर के खाने में पहले ही बयालीस है। इसलिए 340 फूलों से आठ फूलों वाले बयालीस गुलदस्ते तैयार होंगे और चार फूल बचे रह जाएँगे। बच्चों, इस प्रकार तुम आसानी से भाग देने की शब्द समस्या हल कर सकते हो।